Officers academy के यूट्यूब चैनल पे और इस लास्ट मोमेंट में भी मैं एक वीडियो बच्चों के लिए बना रहा हूँ क्योंकि काफ़ी बच्चे मुझे पूछ रहे हैं मैसेज करके कि सर हमें क्या क्या कैरी करना है कल के एग्ज़ाम के लिए। तो मैं एक पूरा ही वीडियो आपको बता देता हूँ कि आप अभी से क्या करेंगे, ओके। देखिए आज आपके पास लास्ट डे है, मुझे मालूम है आपका रिवीजन चल रहा होगा, तो आप रिवाइज़ करिए, नॉर्मली रिवाइज़ करिए, ओके। कोई पैनिक वाली सिचुएशन नहीं होनी चाहिए। It's a normal example है, आप ये मान लीजिए कि एक एग्ज़ाम ही है, बस आपको परफॉर्म करना है, एग्ज़ाम चाहे कैसा भी हो, ठीक है। तो एग्ज़ाम के बारे में मत सोचिए कि ओलंपियाड बेस तो नहीं आएगा। मैंने आपसे बार बार कहा है कि जो चीज़ आप कंट्रोल कर सकते हैं सिर्फ उसी पे ध्यान दें। एग्ज़ाम कैसे आएगा वो आपकी कंट्रोल में नहीं है, तो उस पर फोकस ही ना करें। आप सिर्फ अपनी तैयारी अच्छे से करें, ओके, अच्छे से रिविजन करें, शांत होकर रिविजन करें। अगर पेपर टफ आएगा सभी के लिए आएगा, आसान आएगा सभी के लिए आएगा, ओके। लेकिन फिर भी मैं कुछ और एडिशनल चीज़ें भी मैं आपको बताना चाहता हूँ। देखिए सबसे पहले आज ही से तैयारी शुरू हो जानी चाहिए आपको। कल आपको क्या पहनना है, कौन सी ड्रेस आप पहनेंगे, ओके, क्या पहन के जाना है, बच्चे ये भी पूछ रहे हैं। तो कुछ भी विंटर्स है, सर्दियों का मौसम है, आप कुछ भी पहन सकते हैं, स्वेटर पहन लीजिए, बट ठीक है थोड़ा सा लूज़ कपड़े पहनिएगा, वो ज़्यादा बेटर रहेगा आप लोगों के लिए, ओके। लूज़ कपड़े पहन के जाइएगा, शूज़ पहन लीजिएगा प्रॉपर, अभी से तैयार कर लीजिएगा जो भी आप कल पहनने वाले हैं। अगर आप शूज़ में पॉलिश करनी है, सब अभी से तैयार होना चाहिए। हैंकरचीफ अभी से तैयार हो जाना चाहिए। अगर if you are use to carry it, मैं तो कहता हूँ हमेशा कैरी किया करो हैंकरचीफ, अभी से तैयारी हो जानी चाहिए आपकी, आज ही सब सेट हो जाना चाहिए। कल सुबह पे रिलाई मत करना कि कल सुबह हम लोग कुछ भी पहन लेंगे, ओके। उसके अलावा शूज़ अगर आपको पॉलिश करने हैं या जो भी साफ़ करने हैं वटेवर, वो आज से ही तैयारी हो जानी चाहिए आपकी। दूसरी चीज़ सबसे इंपॉर्टेंट जो मैं बोलता हूँ आपके लिए, जो स्टेशनरी आपको चाहिए, वेपन्स की मैं बात कर लेता हूँ, बार बार कर चुका हूँ फिर भी रिपीट कर रहा हूँ, ठीक है। अपने सारे जो इंपॉर्टेंट पेन्स हैं, जो बॉल पेन्स यूज़ होने वाले हैं ब्लू और ब्लैक, ठीक है, वो कैरी कर लीजिएगा, ओके। और साथ ही साथ आपका जो ज्योमेट्री बॉक्स है वो कैरी कर लीजिएगा, ओके। साथ ही साथ एक एक एनालॉग वॉच कैरी कर लीजिएगा टाइम देखने के लिए। सेंटर्स में कभी कभी घड़ी नहीं हो सकती है, ठीक है, तो फिर आप बार बार इनविजिलेटर से पूछोगे कितना टाइम बचा हुआ है, अगेन वहाँ पर बच्चा कहीं ना कहीं वो पैनिक वाली सिचुएशन आ जाती है। तो it's better कि आपके पास अपनी वॉच है, वॉच उतार के सामने रखी टेबल पे और देखते देखते सारे क्वेश्चंस करें, ठीक है। उसके अलावा एक वाटर बॉटल कैरी कर लीजिएगा, ठीक है। मैंने चाहता कि आपको बीच में प्यास लगे और फिर आप पानी के लिए आप इनविजिलेटर से बोलो, फिर पानी आए, उसमें समय लगे। पानी आपके हाथ में होना चाहिए, आपके पास में आपकी बॉटल होगी और आप पानी पी रहे हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको कैरी करनी है, ठीक है, अपने पेन। अच्छा, प्लस मेन चीज़ तो मैं भूल ही गया, एडमिट कार्ड कैरी कर लेना, एडमिट कार्ड तो बहुत इंपॉर्टेंट है। प्लस साथ में एक आईडी अपनी कैरी कर लेना, आधार कार्ड है तो आधार कार्ड, जो भी है बच्चे के पास, अगर अपनी स्कूल की आईडी है, आधार कार्ड नहीं बनाया बच्चे को तो अपनी स्कूल की आईडी कैरी कर लेना। अपने अपने स्टेट्स के इंस्ट्रक्शंस देख लीजिएगा आप, ठीक है। उत्तराखंड में तो ऐसा कोई मैंडेटरी नहीं है, लेकिन अपने अपने स्टेट्स में देख लेना, कहीं यहीं पर आईडी भी ले जानी है साथ में, फोटो कॉपी अटेस्टेड भी कहा गया है, तो जो जो फॉर्मेलिटीज़ बोली है वो पूरी कर लेना, अदरवाइज आपको फिर अंदर घुसने नहीं देंगे।
तीसरी चीज़, जैसे कि आपको पता है कि साढ़े नौ बजे से पेपर स्टार्ट हो जाता है तो जो आप अपने सेंटर में आप नौ बजे पहुँचने की कोशिश कीजिएगा, आधे घंटे पहले ही अपने सेंटर पहुँच जाना, ठीक है? और पेरेंट्स से बोल देना कि आज ही आप सेंटर देख लीजिए, ओके? आप तो घर पे रिवाइज कर रहे होंगे, लेकिन पेरेंट्स आपके जाकर सेंटर देख सकते हैं। दूसरे दिन, दूसरी चीज़ क्या है कि कल है संडे, हो सकता है मॉर्निंग में काफ़ी ट्रैफिक हो। आपने जो ऑब्जर्व किया है कि यहाँ से आपका एग्जामिनेशन सेंटर आधे घंटे दूर है तो कम से कम उसका डबल टाइम लेते हुए चलना, एक घंटा पहले घर से निकल लेना। अगर नौ बजे पहुंचना है, मुझे पता है कि मैं साढ़े आठ बजे निकलूंगा तो नौ बजे सेंटर पहुंच जाऊंगा, तो मैं आठ बजे निकलूंगा आधे घंटे पहले, ओके? तो अपने पेरेंट्स से बोलिएगा, या आप भी आज अपने उनके साथ घूमते हुए जा सकते हैं, अपना एक बार एग्जामिनेशन सेंटर देख लीजिए, जिसने ठीक ठाक रिवीजन कर लिया वो जाकर एक बार अपना एग्जामिनेशन सेंटर देख सकता है, ठीक है? तो टाइम से एग्जामिनेशन सेंटर पहुंचना भी ज़रूरी है, क्योंकि क्या होता है ना, लास्ट के मोमेंट में, ठीक है, फिर वो जल्दबाजी बच्चे दिखाते हैं, एग्जामिनेशन सेंटर में लेट पहुंच गए, वैसे ही घबरा जाते हैं, ठीक है, फिर वो पेपर मैथ्स का ही है सबसे पहले, जिसमें टाइम मैनेजमेंट है, तो फिर कहीं ना कहीं उसका इम्पैक्ट उस पेपर में भी देखने को मिलता है, ओके? इसलिए टाइम से जाना ज़रूरी है, ओके? साथ ही साथ खाने पीने का मैं आपको बता चुका हूँ, आज रात से ही लाइट फूड आप लेना शुरू कर लीजिएगा, फ्रूट्स भी खाइएगा, खूब फाइबर लेना। मैं चाहता हूँ कि कल बच्चे मॉर्निंग जब उठें तो अच्छे से फ्रेश होकर एग्ज़ाम एग्जामिनेशन हॉल जाएं या एग्ज़ाम सेंटर जाएं, ठीक है? ऐसे नहीं कि फिर बीच में आप वॉशरूम जा रहे हो, वो भी कहीं ना कहीं, क्योंकि देखिए टाइम बेस्ड एग्ज़ाम है, आपका एक एक मिनट ज़रूरी है। अगर आप पानी भी कैरी कर रहे हैं, वाटर बॉटल, ऐसे नहीं कि हर दो मिनट के बाद आप पानी पी रहे हैं पी रहे हैं कंटिन्यूसली और फिर आपको वॉशरूम जाना पड़ेगा। आपका एक एक मिनट ज़रूरी है। आपने ये सोचना है कि सबसे पहले अगर पेपर मेरा नाइन थर्टी टू स्टार्ट हो रहा है, नाइन थर्टी टू इलेवन, तो अगर मैं वॉशरूम जाऊँगा तो ग्यारह बजे ही जाऊँगा, ओके? डेढ़ घंटे का समय एक एक मिनट ज़रूरी है, तो डोंट वेस्ट योर टाइम. पानी हल्के से पी लेना गला अपना गीला करने के लिए, ज़्यादा एक्सेस पानी पीने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है? तो रात, आज ही रात से लाइट फूड लेना, आज ही रात को लाइट फूड लेना, ताकि मॉर्निंग आप अच्छे से फ्रेश हो जाओ, आपको प्रॉब्लम ना हो। दूसरी बात यह है कि मॉर्निंग में, ठीक है, मैं फिर से कह रहा हूँ कि ज़्यादा हैवी खाकर मत जाइएगा, ओके? मॉर्निंग में आप लाइट फूड लेकर जाइएगा, ओके? जो भी ब्रेकफास्ट करेंगे इट शुड बी लाइट, ज़्यादा हैवी पराठे मत खा लेना, क्योंकि उसका अगेन इम्पैक्ट गलत पड़ेगा, बॉडी की जो एनर्जी है वो उस खाने को डाइजेस्ट करने में लग जाएगी और आप कहीं ना कहीं आप थोड़ा सा स्लीपी फील करोगे फिर एग्ज़ाम एग्जामिनेशन हॉल में, ठीक है? तो उसके लिए लाइट फूड लेना। मैं बार बार इस इस चीज़ पर स्ट्रेस डालता हूँ, खाने के ऊपर बहुत स्ट्रेस डालता हूँ, क्योंकि उसका इम्पैक्ट पड़ता है। और आज रात को आपको जल्दी सोना है, कम से कम सात घंटे की नींद आपको मिलनी ही चाहिए, सेवन आवर्स स्लीप, ओके? क्योंकि सुबह आठ बजे निकलोगे तो अगर आप सुबह छः बजे भी उठ रहे हो तो मैं चाहता हूँ कि आप रात को दस बजे सो जाओ, दस से ग्यारह बजे सो जाओ। उसके अकॉर्डिंगली सात घंटे बाद आप आराम से उठ सकते हो। सुबह के छः बजे आप उठ जाओगे तो बहुत है, ठीक है? फटाफट से तैयार होकर आप अपने एग्जामिनेशन सेंटर टाइम से पहुंच सकते हो, ठीक है? तो सात घंटे की नींद लेना ज़रूरी है, ओके? कुछ एक दो ऐसे भी केसेस होंगे जो बोलेंगे सर हमें नींद ही नहीं आ रही। कुछ बच्चे आज दिन में काफ़ी सो गए होंगे और रात भर नींद नहीं आएगी, तो उनसे भी मैं कह कह रहा हूँ कि घबराने वाली बात नहीं है।
ह्यूमन बॉडी एडजस्ट कर लेती है। अगर आप एक दिन रात भर भी नहीं सोए तो दूसरे दिन आपका पेपर, आप पेपर लाइक तो ठीक रहोगे। वैसे तो तीन तीन चार चार दिन तक लोग नहीं सोते फौज में ऑपरेशंस के वक्त, और बॉडी ठीक ठाक परफॉर्म करती है। अगर आपको आज रात नींद ना आए, ओके, तो ये मत सोचना कि आज मैं सोया नहीं हूँ तो मेरा एग्ज़ाम ख़राब जाएगा। अब कोई फ़र्क नहीं पड़ता यार, ठीक है। आप देखते होंगे ना आर्मी ऑफिसर्स को, आर्मी पर्सनल्स को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, रात को नहीं सोए कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बॉडी अगर आपका माइंड अगर ठीक है ना कि कोई फ़र्क नहीं पड़ता तो बॉडी भी अकॉर्डिंगली काम करेगी आपकी, ओके, ठीक है। और जब पेपर हो जाए तो फिर तो बल्ले ही बल्ले, उसके बाद कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं। I hope कि मैंने वो सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर कर लिए हों। और एक चीज़ और, जब आपको बीच में ब्रेक मिले खाने के लिए, ग्लूकोज बिस्किट कैरी कर लीजिएगा। अगेन हैवी नहीं लेना आपने कुछ भी, क्योंकि लास्ट पेपर इज़ इंग्लिश का पेपर, ओके, जो कि आपका ढाई बजे से स्टार्ट होगा, साढ़े चार बजे तक दो घंटे का पेपर होगा, और वहाँ तक आपने वो एनर्जी मेंटेन करते हुए रखनी है, ओके, क्योंकि वो थोड़ा सा लेंदी पेपर रहता है, ओके। तो फिर से मैं कहूँगा इन बिटवीन लाइट मील्स लेना, मैं ऑलरेडी बार बार बता चुका हूँ वो लाइट मील्स क्या हो सकती है, उसका अरेंजमेंट कहीं ना कहीं पेरेंट्स करेंगे। अगर कुछ ना मिले तो ग्लूकोज बिस्किट के साथ पानी पी लेना, रियल जूस एंड ऑल ये अवॉइड करना, मैं फिर से कह रहा हूँ, अननेसेसरी ग्लूकोज ये मीठा पानी एंड ऑल सब अवॉइड करना। कहीं पर अगर जूस निकाला जा रहा हो वो भी मत पीना, फ्रूट्स कैरी करना, मौसमी कैरी करना, संतरे कैरी करना, बनाना कैरी करना, और वो आप खा सकते हैं, ठीक है। तो I hope कि आपको आज का सेशन अपने लिए यूज़फुल लगेगा। कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपकी तैयारी कितनी हो गई है और कितने बच्चों को लगता है कि इस बार का RIMC का पेपर उनका अच्छा जाएगा, ओके। मेरी बेस्ट विशेज़ आपके साथ है, ऑल द बेस्ट कहना चाहूँगा सभी RIMC एस्पिरेंट्स को, ठीक है। सो देखते हैं आपका पेपर कल कैसे जाएगा। कमेंट करके ज़रूर बताना, पेपर के बाद जब आप आएंगे बताना कि पेपर कैसा गया, और हम कल ज़रूर इसके एनालिसिस करेंगे पेपर का, और अगर हो सके तो सोल्यूशन के साथ भी कल ही आ जाएंगे, ठीक है। So that's all for today, bye bye, see you soon, all the best, जय हिंद।